अलो फ्रेंड्स आज मैं कुल्चा बनाने जा रहे हूं उसके लिए मुझे एक बॉल मैदा चाहिए एक चम्मच रिफाइंड आदा कटोरी दही बन फॉर्ट की स्पून बेकिंग सोडा आदा चम्मच से कम नमक और हरा धनिया एक बड़े बॉल में हमने मैदा डाल दिया है अब इसमें हम दही डालेंगे नमक और मीठा सोटा भी डालेंगे और रिफाइन डाल देंगे अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे जैसे हम चपाती के लिए आटा मलते हैं विकुल उसी तरह इसका भी डो बना लेंगे हमने जो आटा गुंदा था कुल्चे के लिए अब हम उसका कुल्चे बनाने जा रहें जैस ओन कर दीजिए तबा रख दीजिए इतना बड़ा लेंगे पेड़ा और इसको टोटी की तना बेल लें हम तबे पर ही तंदूरी कुल्चा बनाएंगे अब इसके उपर आप धनिया चिपका दें उगलियों की सायता से दबा दबा के और इसको दूसरी साइट पर करके आप इस पर पानी लगा दीजिए पानी लगाने के बाद तबा गराम हो गया है हम इसे तबे पर डाल देंगे तबा को हम उल्टा करके कुल्चे को ऐसे गैस के उपर सेखेंगे कि अपर देंगे बाल देंगे पानी लगार पानी लगात पर पानी लगार देंगे देखिए कितना अच्छा कुल्चा सिग गया है अब हम गैस बंद कर देंगे कुल्चे को हम फ्लेट में ले लेंगे अब इसके उपर हम घी लगा देगे देखिए कितना अच्छा कुल्चा बना है और सौफ भी है यह देखिए आपको अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें एंक यू यह देखिए आप ऐसे खा सकते हैं सिर्के वाले प्याज और दही और छोले के साथ तैंक यू स्थादु स्थादु स्थादु